कर देने वाला वीडियो सामने आया। यहां हुए एक तिलक समारोह में हुई फायरिंग का वीडियो वायरल हुआ है। वीडियो में साफ दिखाई दिया कि तिलक समारोह के दौरान एक लड़का खुलेआम वहां फायरिंग कर रहा था। इस दौरान वहां कई लोग भी मौजूद थे, लेकिन किसी ने भी लड़के को रोकने की कोशिश नहीं की। हैरानी तो उस वक्त सामने आई जब वीडियो में कुछ पुलिस वाले भी दिखे, लेकिन उन्होंने भी इस फायरिंग को रोकने की कोशिश नहीं की। इस दौरान वहां लोग कोरोना नियमों का उल्लंघन कर रहे थे, लोग एक दूसरे के बेहद करीब बैठे थे। ये देखिए पुलिसकर्मियों की तस्वीर और उसके बाद फायरिंग करने के लिए तैयारी करता ये शख्स और फिर फायरिंग कर देता है। तमाम लोग यहां पर मौजूद थे, किसी ने भी इस शख्स को नहीं रोका। और सबसे बड़ी बात देखिए, तीन पुलिसकर्मी दिख रहे हैं, पुलिसकर्मियों की तरफ से भी शख्स को नहीं रोका गया और ऊपर से कोरोना प्रोटोकॉल का जमकर उल्लंघन भी। कोरोना को फैलने से रोकने के लिए लोगों से मास्क लगाने की अपील हो रही है। घर से बिना मास्क बाहर निकलने पर भी रोक है, जुर्माना तक लगाया जा रहा है, लेकिन इसके बाद भी लोग मास्क लगाने के लिए तैयार नहीं हैं। उत्तराखंड के अल्मोड़ा से ऐसा ही एक वीडियो सामने आया जिसमें एक पुलिस वाले ने जब एक आदमी को मास्क लगाने के लिए कहा तो वो उससे भिड़ गया। दोनों के बीच खूब बहस हुई, मामला हाथापाई तक जा पहुंचा। पुलिस वाले उसे गाड़ी में बैठाकर थाने ले जाने की कोशिश कर रहे थे, जिसका उस आदमी ने जमकर विरोध किया। इस दौरान वहां लोगों की भीड़ जमा हो गई। लोगों ने पुलिस पर मारपीट और गाली गलौज करने का आरोप भी लगाया। देश में कोरोना को लेकर इस वक्त हाहाकार मचा है, तब वहीं उत्तर प्रदेश के बस्ती से एक हैरान कर देने वाली खबर सामने आई। आरोप है कि बस्ती में स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी कोरोना जांच का अपना टारगेट पूरा करने के लिए बिना जांच के ही किट को तोड़कर रख रहे हैं, जिससे ये साबित किया जा सके कि उनका टारगेट पूरा हुआ। कोरोना जांच किट की बर्बादी का एक वीडियो सामने आया जिसमें दिखा कि बिना जांच किए ही किस तरह से स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी किट को तोड़कर रख रहे हैं ताकि वो ये दिखा सकें दिखा सकें कि उन्होंने गांव के लोगों की कोरोना जांच पूरी कर ली है। और इस धोखेबाजी के लिए आरोपी कर्मचारी फर्जी दस्तावेज भी पेश कर रहे हैं। प्रशासन की तरफ से गांव के लोगों की जांच के लिए स्वास्थ्य विभाग की टीम को भेजा गया, लेकिन अपना टारगेट पूरा करने के लिए आरोपी कर्मचारी एक जगह बैठ गए और वहीं कोरोना किट को तोड़कर जांच की पूरी आ, पूरी होने का जो पूरा फर्जीवाड़ा था वो दिखाई दिया। इस दौरान वहां मौजूद एक आदमी ने इस घटना का वीडियो बना लिया और उसके बाद जब ये वीडियो वायरल हुआ तो प्रशासन तक इसकी खबर पहुंची और इसके बाद डी एम ने आरोपी कर्मचारियों के खिलाफ केस दर्ज कर जांच का आदेश दिया।
क्या कुछ है मामला और क्या कुछ कर रहा है?
आ, वो वीडियो आ, हम लोगों ने अभी देखा है, उसकी जांच करके सख्त से सख्त कार्रवाई करी जाएगी।
उधर उत्तर प्रदेश के लखीमपुर